का। इस वक्त आप देख रहे हैं मुकाबला TELANGANA वर्सेस TAMILNADU के बीच। मैच ऑफिशियल अरुण सर वहां पर टॉस कराते हुए दोनों ही टीम्स। देखिए ये टॉस गया है TELANGANA के पक्ष में। टॉस जीतकर पहले कोर्ट चुनने का फैसला किया है TELANGANA ने। अगर टॉस जीतकर आपने कोर्ट चुनने का फैसला किया है तो फिर पहली रेड किसकी होगी? पहली रेड होगी TAMILNADU की तरफ से और सेकंड हाफ की पहली रेड होगी TELANGANA की तरफ से। तो ये भी एक कड़ा मैच होने वाला है। दोनों ही टीमें दोनों ही टीमें अपना दमखम दिखाती हुई नजर आएंगी। तो फिर से स्वागत है, अभिनंदन है सभी दर्शकों का कमेंट्री बॉक्स में। हमारे साथी कमेंटेटर विवेक हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वागत है विवेक आपका भी कमेंट्री बॉक्स में।
जी बिल्कुल मोनू, आपका भी स्वागत है हमारे साथ कमेंट्री बॉक्स में। तो फिलहाल मैच चल रहा है यहाँ पे TELANGANA वर्सेस TAMILNADU के बीच और रेफरी भी तैयार। अब से कुछ ही पल में गेम शुरू होगा TELANGANA वर्सेस TAMILNADU के बीच। जैसा कि हम लोग देख सकते हैं TAMILNADU की टीम वार्म अप करती हुई नजर आ रही है, वहीं दूसरी टीम दूसरी तरफ TELANGANA की टीम जो ये भी दमखम दिखा रही है और वहाँ वार्म अप करती हुई नजर आ रही है। दोनों ही टीम एक से बढ़कर एक, दोनों ही टीम अपनी शुरुआती के मुकाबले जीत कर यहाँ तक की सफ़र तय की है और आगे भी जीतना चाहेगी। तो अभी रेफरी का विसल आना बाकी और और जैसा कि हम लोग देख सकते हैं TELANGANA के खिलाड़ी आप, आपस में स्ट्रेटेजी बनाते हुए जो कैसे गेम खेलना है, शुरुआती क्षणों में बिल्कुल चढ़ करके खेलना है, हमें मौका नहीं देना है विरोधी टीम को बढ़त बनाने की और शुरुआती ही क्षण में हमें लीड को बरकरार करना है और बिल्कुल अपोनेंट टीम को पीछे की ओर धकेल देना है। उनका मंसूबा साफ है। तो क्या लगता है मोनू, जैसा कि हमने मुकाबला देखा था पिछले मुकाबले HARYANA वर्सेस SAI जो एक तरफा मैच चली गई थी, क्या वो इस मुकाबले भी एक तरफा होगी या लगभग बराबरी की टीम है? दोनों टीम तो मुझे लग रही है बराबरी की है। ये मुकाबला काफ़ी दिलचस्प होगा देखना।
हाँ जी हाँ बिल्कुल, ये मुकाबला बराबर का होना चाहिए। अ, दोनों ही टीमें तो अच्छी नज़र आ रही हैं, बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आ रही हैं, लेकिन देखना होगा कि ये मुकाबला कैसे चलेगा। फिलहाल वहां पर जो ऑफिशियल्स हैं वो इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं सभी प्लेयर्स को कि आप किस प्रकार से इस मैच को खेलें, और शायद वो ड्रेस को लेकर बात कर रहे हैं कि आपकी ड्रेस है ना वो इन होनी चाहिए जब आप रेड करने के लिए जाएं। अगर ड्रेस आउट होती है तो फिर उस समय आप रेड नहीं कर सकते।
शायद वहाँ पर वही चीज बताई गई है। और सही भी रहता है, जब आपकी जर्सी बाहर होगी ना तो फिर आप टच पॉइंट दे सकते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा। फिर आप क्लेम करते हैं ऑफिशियल्स के ऊपर के मेरा तो टच पॉइंट लगा ही नहीं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब आप ड्रेस पर टच खा जाते हैं ना तो वहाँ पता नहीं चलता प्लेयर को, रेडर को पता चल जाता है कि हाँ मैंने टच दिया है वहाँ। तो ऐसी कंडीशंस में हमेशा कंफ्यूजन हो जाता है। देखिए टो टच देखिए, टो टच देखिए वहां पर किस प्रकार से वहां पॉइंट निकाला है। TELANGANA के जो लेफ्ट कॉर्नर है उनका शिकार किया है और पहला पॉइंट अपने नाम किया है। ये देखिए यहां पर क्या मल्टीपल, मल्टीपल पॉइंट्स आने वाले हैं, कितने पॉइंट्स काउंटिंग की जाएगी, एक तो कंफर्म है, दूसरा या तीसरा, नहीं नहीं नहीं, बस एक पॉइंट, सिर्फ एक पॉइंट ही निकाल पाई है। ऐसा प्रतीत हुआ कि शायद दो पॉइंट या तीन पॉइंट निकाल सकती हैं, लेकिन प्लेयर टच करे उससे पहले वो लाइन क्रॉस कर चुकी थी। बोनस लेने का प्रयास किया है और थोड़ा सा कंफर्म किया अपनी टीम से क्या वहां पर बोनस क्लियरली आ गया है, लेकिन यहां पर क्लियरली टो टच आ गया है, ऐसा प्रतीत होता है। जी हां बिल्कुल, वहां प्लेयर ने एक्सेप्ट भी किया है। ये देखिए, ये खेल भावनाओं के प्रति प्यार दिखाना सबसे ज्यादा जरूरी। अगर आपके पास वो टच हो गया है तो आप एक्सेप्ट कीजिए और बता दीजिए कि हाँ मेरे ऊपर टच हुआ है। अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीनन आप खेल के मैदान में जरूर आगे जाएंगे, क्योंकि आप अपने खेल के प्रति लॉयल जरूर रह सकते हैं। लेकिन यहां पर ये डैश देखिए, यहां पर ये एंकल होल्ड देखिए, वहां पर गलती की, बिल्कुल जाल में फंसाया, कुछ ज्यादा ही अंदर चली गई थी, वहां जाने की आवश्यकता थी नहीं। मौका दिया वहां पर, मौका दिया Tamil Nadu के प्लेयर्स को कि आप इस पॉइंट को आसानी के साथ निकाल सकते हैं, और उन्होंने वो पॉइंट निकाल लिया है। चार एक की बढ़त अभी तक हमें नजर आई है, और क्या ये बढ़त अंतिम मिनट्स तक जाने वाली है या फिर पलटवार करेगी TELANGANA, ये देखने वाली बात रहेगी। फिलहाल यहाँ एम्प्टी रेड डाली गई है, ऑफिशियल्स की तरफ से थोड़ी सी वार्निंग भी दी गई है Tamil Nadu के प्लेयर्स को, अगर आप मर्यादा में नहीं रहेंगे तो फिर आपको ग्रीन कार्ड भी दिखा दिया जाएगा। तो थोड़ा सा वहां पर आपको शांत रहने की आवश्यकता है, लेकिन इनके डिफेंडर्स, Tamil Nadu के डिफेंडर्स कहां शांत रहने वाले हैं, उन्होंने तो कहा है हमें बोलने की आवश्यकता नहीं है, परफॉर्मेंस ही हमारा जवाब देगी। तो यहां एक और पॉइंट अर्जित किया है, पांच एक, पांच पॉइंट हमें Tamil Nadu के स्कोर कार्ड पर नजर आ रहे हैं और सिर्फ एक पॉइंट नजर आया है TELANGANA के लिए। विवेक, शुरुआती मिनट्स में इस प्रकार की बढ़त लेना, आप लगातार प्लेयर्स को आउट कर रहे हैं, चाहे रेडिंग की बात करें चाहे आप डिफेंस की बात करें, हर तरफ से आप देखिए पॉइंट निकाल रहे हैं। यहाँ पर थाई होल्ड करने का प्रयास किया, लेकिन बाकी के जो प्लेयर्स थे उन्होंने सपोर्ट नहीं दिया है, और जब आप अपने प्लेयर को सपोर्ट नहीं देते हैं तो फिर कहीं ना कहीं आप पॉइंट ड्रॉप कर जाते हैं। तो ये टीम वर्क होता है या फिर आप सोलो काम करना चाहेंगे मैट पर?
जी नहीं, कबड्डी का गेम ऐसा गेम है जो इसी बीच देखिए शानदार टैकल होल्ड, ऐसे ही सपोर्ट देने की ज़रूरत है TELANGANA के प्लेयर्स को। दूसरी तरफ Tamil Nadu की टीम टीम वर्क करती हुई दिखाई दे रही है, तो वहीं TELANGANA की टीम थोड़ी सी पिछड़ती हुई नजर आ रही है। वो सोलो टैकल पे ज़्यादा जा रहे हैं, जबकि कबड्डी एक ऐसा गेम है जो आप टीम के साथ जाते हैं तो आपको ब-, नतीजे कुछ और मिलेंगे।
TELANGANA की टीम के TAMILNADU के डिफेंस को देख करके कुछ सीखने की ज़रूरत है यहाँ पे। और इसी बीच ऑल आउट की स्थिति पर लगभग जा चुकी है TELANGANA की टीम। वन मैन अंडरस्टैंडिंग है, देखना होगा क्या पॉइंट ले पाते हैं और अपने ऑल आउट के खत-, खतरा को दूर कर पाते हैं या नहीं TELANGANA के खिलाड़ी। जर्सी नंबर वन रेड करते हुए, और जी बिल्कुल मंसूबा साफ है, आप एक रहे या दो रहे, मैं तो आपको बाहर का रास्ता ही दिखाऊंगा। और इस बीच one plus two three point, एक पॉइंट डिफेंडर के आउट करने का और टू पॉइंट ऑल आउट करने का मिला। और इसी बीच TELANGANA के कोच टाइम आउट बुलाया और इन्हें ये शायद पहले करने की ज़रूरत थी। TELANGANA के कोच यही समझा रहे हैं कुछ, आप लोग अभी भी कुछ ज़्यादा समय नहीं गया, महज दस, दस पॉइंट का लीड है, आप एक से दो रेड में ये लीड को कवर कर सकते हैं और वापसी मैच में बन सकते हैं। और दूसरी ओर वही TAMILNADU के कोच समझाती हुई कि आप ऐसे ही गेम चलाएं, अटैकिंग मोड ही ऑन रखें और आप अटैकिंग गेम ही खेलें और पीछे धकेलते रहें TELANGANA के। और टाइम आउट के बाद फिर से गेम शुरू होता हुआ चेस्ट नंबर ग्यारह TAMILNADU की रेडर, और इनके लिए सात का डिफेंस है। जब सात और छः का डिफेंस रहता है कोर्ट में मौजूद तो बोनस ऑन रहता है, और बिल्कुल ये बोनस का प्रयास किया है और बोनस लेने के लिए एक पैर ब्लैक लाइन से पार और उसी समय दूसरी हवा में रहनी चाहिए। देखना होगा बोनस मिल पाता है या नहीं। बोनस नहीं मिला तो शुरुआती के क्षणों में हमें भले ही TELANGANA की टीम पिछड़ती हुई नजर आ रही है पर वापसी तो कर सकती है। मनोज क्या लगता है TAMILNADU महज जो दस पॉइंट की लीड बनाई हुई है, अगर ऐसे ही खेलती रही तो ये लीड बढ़कर बीस पॉइंट की भी हो सकती है। क्या TELANGANA इस लीड को तोड़ने में कामयाब रहेगी या नहीं?
मुश्किल रहेगा, काफ़ी मुश्किल रहेगा इस लीड को कवर करना और फिर लीड देना। देखिए आप पहले हाफ में ही इतनी बड़ी लीड खा चुके हैं, 11 पॉइंट की लीड आप ऑलरेडी ले चुके हैं। इस वक्त TAMILNADU की टीम बिल्कुल रेड हॉट फॉर्म में नजर आ रही है। TELANGANA की टीम रेड ड्रेस में ज़रूर खेल रही है, लेकिन उनकी फॉर्म की बात करें तो बिल्कुल रेड दिखाई नहीं दी है। तो उनकी टीम काफ़ी पीछे है। बोनस लेने का प्रयास किया है यहाँ पर जर्सी नंबर 5 के द्वारा, क्या इन्हें बोनस मिला है? नहीं नहीं नहीं, इन्हें बोनस नहीं मिला है। बोनस लेने का सही तरीका होता है कि आपका एक पॉइंट, एक पैर बोनस लाइन के अंदर, उसी समय दूसरा पैर हवा में भी होना चाहिए। लेकिन बोनस नहीं मिला है, टच पॉइंट जरूर मिल गया है TELANGANA को। अब इससे एक पॉइंट जरूर मिलेगा। अब यहाँ डू और डाई रेड आ गई है TAMILNADU की तरफ से। यहाँ करो या मरो, लेकिन मरेंगे तो नहीं, करके जरूर जाएंगे। वहां पर अच्छी किक लगाई है, जर्सी नंबर 6 को शिकार बनाया है, वो लेफ्ट कॉर्नर वहां पर मौजूद थी, आसानी के साथ वहां पॉइंट निकाला है डू और डाई रेड में। ये देखिए यहां पर भी किक लगाई है, किक लगाई है तो फिर यहां पर भी पॉइंट मिलेगा। जर्सी नंबर 7 का शिकार बना लिया है TELANGANA ने, भी पॉइंट निकाल लिया है जो प्लेयर उन्होंने गंवाया था।
उसका सब्स्टिट्यूट माफ़ी चाहेंगे, उसको रिवाइवल दिला दिया है अगली ही रेड में। लेकिन सब्स्टिट्यूट से याद आया कि आप अपने बेंच का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अगर आपकी टीम पीछे पिछड़ रही है तो। जर्सी नंबर पाँच को फ़िलहाल शिकार बनाया है। एक और पॉइंट, एक और पॉइंट आता हुआ यहाँ Tamil Nadu के लिए। लेकिन यहाँ पर नज़र डालें स्कोर कार्ड पर तो 11 पॉइंट की लीड हमें नज़र आ रही है। क्या ये 11 पॉइंट की लीड पहले हाफ में कवर कर पाएगी TELANGANA या फिर 11 या 15 पॉइंट की लीड बरकरार रखेगी Tamil Nadu? इसके लिए हमें चंद मिनटों का इंतजार करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल मोनू, और इसी बीच शानदार एंकल होल्ड और उतना ही शानदार क्या लाइन क्रॉस किया है मिड लाइन को। यहाँ पे अभी रेफरी का काउंटिंग चालू है, अभी रेफरी का डिसीजन आना बाकी है, तो आप लोग साँसें रोकिए और बने रहे हमारे साथ लाइव में। देखना अभी बाकी कितने पॉइंट, अभी काउंटिंग चालू है, वन टू थ्री फोर कितने पॉइंट, अभी डिसीजन आना बाकी है। बिल्कुल अभी काउंटिंग जारी है, साँसें रोकिए हमारे साथ। और वन टू थ्री नहीं, बिल्कुल फोर पॉइंट, जी हाँ फोर पॉइंट यहाँ पे सुपर डुपर रेड लगाई है यहाँ पे Tamil Nadu की रेडर छह नंबर जर्सी में कार्तिका। जी बिल्कुल नजरें गड़ाए रखिएगा कार्तिका पे। पिछले मुकाबले इन्होंने सुपर टेन लगाया है और लगभग लगभग इस मुकाबले में भी सुपर टेन के नज़दीक पहुँच गई है मोनू, और लग पहुँच गई है। और यहाँ पे इसी बीच TELANGANA की टीम ऑल आउट होती हुई दिख रही है। एक ऑल आउट से उभरी नहीं हुई थी कि दूसरी ऑल आउट भी दे चुकी है, और यहाँ पे ऑल आउट दे चुकी नहीं है, दे दी है यहाँ पे तेल-, Tamil Nadu की टीम ने। One plus two three point हो चुका है और इसी ऑल आउट के साथ स्कोर हो चुका है Tamil Nadu इक्कीस और TELANGANA थ्री। जी हाँ, उन्नीस अंकों से लीड करते हुई Tamil Nadu की टीम। शुरुआती क्षणों में Tamil Nadu की टीम बढ़त बनाई हुई है मोनू, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? इनका श्रेय कोच को जाता है या प्लेयर्स को?
वहाँ पर थोड़ी सी गुफ्तगू ऑफिशियल्स के साथ कर रहे हैं TELANGANA के कोच शायद। और देखिए ज़्यादा देर करेंगे तो फिर वो ग्रीन कार्ड आने ही वाला है। उन्होंने जेब में हाथ डाल लिया था, लेकिन खुशकिस्मत है कि वो कार्ड नहीं निकाला है। शायद वहाँ पर मिलने वाला है, शायद वहाँ पर कार्ड मिलने वाला है। अगर आप ज़्यादा देर बहस करेंगे तो फिर आपको कार्ड दिया जाएगा। ग्रीन कार्ड, ग्रीन कार्ड दिखा दिया है। अगर ज़्यादा देर बहस करेंगे तो फिर रेड कार्ड भी आ सकता है, रेड कार्ड भी आ सकता है। यहाँ पर थोड़ा सा संयम बरतना पड़ेगा, वहाँ आपको समझना पड़ेगा कि ऑफिशियल्स ने जो डिसीजन दे दिया है वो आपको मानना पड़ेगा। आप ऑफिशियल्स के विरुद्ध नहीं जा सकते। खेल भावनाओं के प्रति आपको प्रेम दिखाना पड़ेगा। आपकी टीम पीछे है, आपको ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा। आप ऑफिशियल से बहस नहीं कर सकते। आप अपने प्लेयर्स को समझाइए कि वो बहुत अच्छा खेलें।
क्योंकि आपकी टीम इस वक्त पिछड़ रही है। अगर मान लिया कोई डिसीजन 19-20 हो भी जाता है तो उससे कोई फायदा होने वाला है नहीं। या तो आप उतना क्लियर पॉइंट निकालिए जिससे ऑफिशियल्स को कोई दिक्कत ना हो, लेकिन यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं हुई है Tamil Nadu को। ये देखिए, ये देखिए किस प्रकार से वहां पर शिकार बनाया है। थोड़ा सा अंदर घुसकर पॉइंट निकालना चाहती थी, लेकिन लेफ्ट कॉर्नर, लेफ्ट कवर, उन्होंने तो कोई गलती नहीं की है। समय के साथ पहुंचे और शिकार बनाया है। ये, ये मैच बिल्कुल Tamil Nadu के पक्ष में जा चुका है। 21 पॉइंट की बढ़त उन्होंने पहले हाफ में ले ली है, सेकंड हाफ का आना बाकी है। और मुझे ऐसा प्रतीत होता है जब ये मैच ओवर होगा तब 30 या 35 पॉइंट की लीड उस समय इनके पास होगी। बोनस लेकर वापस आई है, तो जो कार्य करना चाहिए TELANGANA को वो कार्य कर रहे हैं Tamil Nadu के प्लेयर। वो हर पॉइंट में हर पॉइंट निकाल रहे हैं, चाहे आप उस समय रेड कर रहे हैं या फिर आप उस समय डिफेंड कर रहे हैं। तो उन जब वो पॉइंट निकाल रहे हैं तो उनका जो स्कोर कार्ड है वो तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। 26 पॉइंट उन्होंने अर्न कर लिए हैं। और वहीं बात करें त-, अ, TELANGANA की तो सिर्फ 3 पॉइंट वहां पे नजर आए। तो आप अपनी, अ, जो इनके कोच है ना वो अपनी टीम से, अ, गुस्सा जरूर हो सकते हैं, लेकिन आप, अ, इस फर्स्ट रेट को वहां पर नहीं निकाल सकते। आपके अंदर जो गुस्सा है अपने प्लेयर्स को लेकर, आप ऑफिशियल्स के ऊपर नहीं जा सकते। आप अपने प्लेयर्स को समझाइए कि वो बेहतर खेलें। यहां पर ऑफिशियल्स की गलती नहीं है कि आपकी टीम इतनी पीछे चली गई है। आप टाइम आउट लेकर समझा सकते हैं अपने प्लेयर्स को। और देखिए वही समझाने का प्रयास किया है, टाइम आउट लिया है और उनके कोच साहब लगातार समझा रहे हैं कि इस मुकाबले को कैसे आगे चलाया जाए, कैसे इस लीड को कवर किया जाए, कैसे इस मुकाबले में जान डाली जाए। तो प्लेयर अच्छा करेंगे ना तो फिर वहां पर इनके जो कोच है ना वो थोड़े से खुश जरूर होंगे, और कोच जब खुश होंगे तो फिर उम्मीद करते हैं कि वो ऑफिशियल्स के साथ भी अच्छे से ही बात करेंगे। लेकिन जब आपके प्लेयर अच्छा नहीं कर रहे हैं तो ऑफिशियल से आप गुफ्तगू करेंगे तो वहां पर आप रेड कार्ड ग्रीन कार्ड ही खाएंगे। फिलहाल यहां पर जो समय था टाइम आउट का वो ओवर हो चुका है। फिर से यहां पर रेफरी ने विसल बजाई है कि वो आप टाइम आउट के दौरान इतना समय नहीं ले सकते। तो ऐसा प्रतीत होता है कि TELANGANA को कुछ ना कुछ यहां पर ऑफिशियल्स की तरफ से मिलने वाला है। वो गिफ्ट भी क्या मिल सकता है यहां पर विवेक?
जी बिल्कुल, आ, ये जो टाइम आउट का जो कोचेज लेते हैं उनका समय होता है थर्टी सेकेंड, जो रेड का सेकेंड होता है वही टाइम आउट का भी सेकेंड होता है। थर्टी सेकेंड ही आप अपने गेम चल रहा है उसके बीच में आप अपने प्लेयर्स को तीस सेकंड के अंदर समझा सकते हो और आपके पास में तीस सेकंड ही होता है, उतने में आपको प्लेयर को सारे बातें बतानी होती है जो आप कहाँ गलती कर रहे हैं और कहाँ सुधार करनी चाहिए। और इसी बीच एक प्लेयर सेल्फ आउट नज़र होती हुई आ रही है। जी बिल्कुल, आप बिना टच के वाइट लाइन के पट्टी से आप बैक लाइन से बाहर नहीं जा सकते, जो कि गलती की है TELANGANA। एक तो पिछड़ रही है इतनी और ऊपर से ही ये गलती करेंगे तो कहाँ से लीड कवर होने वाली है। पच्चीस अंक की महत्वपूर्ण बढ़त बनाते हुए शुरुआती क्षण में Tamil Nadu की टीम बढ़ चढ़ के खेलते हुए इस मुकाबले में और सुपर टैकल सिचुएशन में आई है Tamil Nadu की नई रेडर रेड करने के लिए। जी हाँ बिल्कुल सब्सिट्यूट हो, होकर के आई हैं और कोच भी चाहते हैं मैं अपने बेंच स्ट्रेंथ को आजमाऊंगा और जबकि इतनी लीड है हमारे पास 25 अंकों की शुरुआती ही क्षण में रेड लीड जब हो जाती है तो आसानी से आप अपने बेंच स्ट्रेंथ को आजमा सकते हैं और बेंच स्ट्रेंथ भी कुछ काम करके दे रहा है। देख रहे हैं लगातार प्लेयर्स पॉइंट ला रहे हैं और पॉइंट कमा रहे हैं तो उनके कोचेज भी खुश हैं। और एक बार फिर से TELANGANA की टीम है ऑल आउट स्थिति में जाते हुए दो ही प्लेयर और इसी बीच रेफरी का विसल हाफ टाइम होता हुआ और स्कोर कार्ड पे नज़र डाले तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं 29 Tamil Nadu और महज तीन अंक ही हासिल कर पाई है TELANGANA की टीम। अगर TELANGANA की टीम को इस मुकाबले में बने रहना है तो पहले हाफ के मुकाबले सेकेंड हाफ में अच्छी गेम दिखानी होगी और लीड को तोड़ना होगा। तो क्या कहना चाहेंगे मोनू आप, क्या स्ट्रेटजी रहेगी TELANGANA की कोच की जो सेकेंड हाफ में वापसी कर पाएगी टीम?
देखिए स्ट्रेटजी तो यहाँ पर साफ है और गेम का पेस बढ़ाना पड़ेगा। वो TELANGANA के कोच अपने प्लेयर्स को समझा रहे हैं कि आप किस प्रकार से सेकंड हाफ को खेलें तो आप जीत हासिल कर सकते हैं। लेकिन देखिए यहाँ से जीत को देखना उतना ज़्यादा आसान रहेगा नहीं। आपके पास सिर्फ एक हाफ बचा हुआ है और तकरीबन 26 पॉइंट, हाँ जी हाँ बिल्कुल 26 पॉइंट की लीड आप खा चुके हैं। इसका एडवांटेज मिलेगा Tamil Nadu को। तो Tamil Nadu की कोच है ना वो काफ़ी खुश नजर आ रही है और देखिए कितने प्यार से बात भी कर रही है अपने प्लेयर के साथ। उन्हें पता है कि हमारे पास लीड है, हम तकरीबन तकरीबन इस मुकाबले को जीत चुके हैं। तो ये आप चेहरे पर जो स्माइल देख रहे हैं ना, इसका राज क्या है? पहले हाफ में आपने 26 पॉइंट की लीड अर्न कर ली है, अब सेकंड हाफ में आप थोड़ी बहुत गलतियां भी करेंगे ना तो उनको कहीं ना कहीं छिपा दिया जाएगा, कोच आपको डांटने वाले नहीं है। तो यही चीज़ वहां पर हमें देखने को मिली है। एक तरफ कोच सीरियस है तो दूसरी तरफ इंटरटेन कर रहे हैं अपने प्लेयर्स के साथ, और यही होना चाहिए। जब आपकी टीम अच्छा कर रही है या बुरा कर रही है ना तो आप प्लेयर को मोटिवेट करें, गुस्सा ना करें प्लेयर्स के ऊपर। अगर आप प्लेयर के पास प्रेशर बनाएंगे, दबाव डालने का प्रयास करेंगे तो प्लेयर वो चीज भी ड्रॉप कर देंगे जो उनकी स्ट्रेंथ है, और ये हमने लगातार देखा भी है। तो प्लेयर के साथ ऐसा बर्ताव करें, हमेशा उन्हें मोटिवेट करें कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं और थोड़ा सा यहाँ पे सुधार करें। लेकिन आप जब डांटने की तरफ चले जाते हैं तो फिर प्लेयर वहां पर कंफ्यूज भी हो जाता है। पहले हाफ पर नजर डालें तो TELANGANA ने सिर्फ तीन पॉइंट ही निकाले हैं। अगर वहीं बात करें हम Tamil Nadu की तो उन्होंने उनतीस पॉइंट हासिल किए, तकरीबन 26 पॉइंट की लीड यहां पर Tamil Nadu के पास रही है। सेकंड हाफ यहां पर अगर थोड़ी सी गलती भी करेगी Tamil Nadu की टीम तो आसानी के साथ इस मैच को अपने पक्ष में रख सकती है, लेकिन बेहतर नहीं, बेहतरीन करने की आवश्यकता है TELANGANA को।
TELANGANA की तरफ से रेड डाली गई है सेकंड हाफ में। जर्सी नंबर दो, कम से कम दो पॉइंट लाने की आवश्यकता, दो पॉइंट लाएंगी तो बात बनने वाली है। अच्छा लॉबी का इस्तेमाल किया है, running hand touch jersey number दो के ऊपर अटैक किया है जर्सी नंबर दो ने, तो यहाँ फाइनली बाजी मारी है TELANGANA के जर्सी नंबर दो ने। सुपर टैकल ऑन, तीन प्लेयर कोर्ट पर मौजूद, और जैसा कि सभी दर्शकों को पता है जब कोर्ट पर तीन या तीन से कम प्लेयर मौजूद रहते हैं उस समय सुपर टैकल ऑन रहता है, और ऐसी कंडीशंस में अगर आप रेडर को पकड़ लेते हैं तो आपको बहादुरी के लिए एक पॉइंट एक्स्ट्रा दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाए। जर्सी नंबर सेवन की तरफ से वहां पर डबल थाई होल्ड करने का प्रयास किया था, लेकिन प्रयास में सफलता नहीं मिली है। यहां सफलता मिली है जर्सी नंबर थ्री को, अच्छा टो टच किया है जर्सी नंबर दस के ऊपर, एक पॉइंट निकाल लिया है। फिर से उन्होंने रिवाइवल दिला दिया है, तीन प्लेयर मौजूद रहेंगे। यहां भी सुपर टैकल ऑन है, क्या यहां सुपर टैकल ऑन है तो इसका फायदा उठाएंगे, एक पॉइंट की जगह दो पॉइंट निकाल पाएंगे। फिलहाल यहां पर सेफ खेलना चाहिए, लेकिन सेफ खेलेंगे नहीं। जर्सी नंबर छह, इन्होंने अच्छा किक लगाया है जर्सी नंबर दो के ऊपर, एक प्लेयर को फिर से बेंच का रास्ता दिखा दिया है। जर्सी नंबर थ्री, आपको यहां रिवाइवल दिलाना पड़ेगा, वरना दो प्लेयर वहां पर पकड़ने में थोड़े से असमर्थ दिखाई देंगे। फिलहाल देखिए लॉबी का इस्तेमाल किया, running hand touch, jersey number दो को, माफी चाहेंगे चार को वापस किया है। देखिए यहां पर कुछ बड़ा होने वाला है, फिर से सुपर टैकल ऑन है, क्या इस बार सुपर टैकल ऑन है तो क्या दो पॉइंट निकाल पाएंगे? नहीं नहीं नहीं, जर्सी नंबर एक को फिर से बेंच का रास्ता दिखा दिया है जर्सी नंबर सिक्स ने। वहां देखिए बिल्कुल अंदर चले गए, उनका जो बाकी के जो प्लेयर थे वो बिल्कुल साथ देने के लिए नहीं गए और उस चीज का फायदा उठाया वहां। तो ये मैच TELANGANA, और पिछले कुछ मिनट्स पे नजर डालें तो ऑल आउट को बचा रहे हैं, एक प्लेयर गंवा रहे हैं, तुरंत एक प्लेयर को रिवाइवल भी दे रहे हैं वो, तो कहीं ना कहीं ऑल आउट को बचा रहे हैं, लेकिन कितनी देर बचा पाएंगे इस ऑल आउट को, ये सबसे बड़ा सवाल रहेगा। और मुझे प्रतीत होता है कि वो ज्यादा देर ऑल आउट बचा नहीं पाएंगे, जल्दी ही टीम ऑल आउट हो जाएगी। एक और प्लेयर का शिकार किया है जर्सी नंबर सिक्स ने, जर्सी नंबर चार को बाहर किया है, और देखिए वो शायद सेल्फ आउट हुए हैं वहां पर, वो पीछे जो आप बैकलाइन देख रहे हैं उसको क्रॉस कर चुके थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने जैसे ही देखा कि सिर्फ दो प्लेयर कोर्ट पर मौजूद हैं, एक प्लेयर को रनिंग हैंड टच किया, दो पॉइंट लेकर वापस आइए। आखिरी योद्धा, आखिरी योद्धा, क्या यहां पर मिड लाइन क्रॉस हुई है, क्या यहां पर काउंटिंग की जाएगी? यहां पर टीम ऑल आउट हो चुकी है। Three points, one plus two, एक पॉइंट आपने टैकल किया वहां से मिलेगा, दो पॉइंट आपको गिफ्ट किए जाएंगे, शायद वो दिवाली का गिफ्ट, होली का गिफ्ट, या फिर कह सकते हैं आपने टीम ऑल आउट की है तो आपको उसका गिफ्ट दिया जाएगा। ये नियम कहता है कि जब आप किसी भी टीम को ऑल आउट दे देते हैं तो फिर आपको दो पॉइंट उपहार के तौर पर दिए जाते हैं। तो जब आपको उपहार मिल गया है तो स्कोर कार्ड पर नजर डाल लीजिए, जो लीड अभी तक आपको दिखाई दे रही थी अब वो लीड आपको तीस पॉइंट की नजर आ रही है। सिर्फ सात पॉइंट, सिर्फ सात पॉइंट TELANGANA के लिए आए हैं अभी तक। और वहीं बात करें TAMILNADU की तो उन्होंने एक पॉइंट और निकालकर अड़तीस पर पहुँचा दिया है, लेकिन यहाँ पर यहाँ पर मल्टीपल पॉइंट्स आने वाले हैं। काउंटिंग की जा रही है, कितने पॉइंट्स? दो प्लेयर ऑलरेडी बाहर जा चुके हैं। जी हाँ बिल्कुल two touch point two touch point यहाँ पर आते हुए TELANGANA के लिए। यहाँ थोड़ी सी राहत, यहाँ थोड़ी सी राहत आई है और इसी प्रकार से पॉइंट निकालने की आवश्यकता भी है। अब सिंगल पॉइंट से काम बनने वाला है नहीं, दो या तीन पॉइंट निकालने पड़ेंगे। अच्छा टो टच, अच्छा टो टच किया है लेफ्ट कॉर्नर जर्सी नंबर सिक्स के ऊपर। एक और पॉइंट आता हुआ Tamil Nadu के लिए। विवेक, पिछले कुछ मिनट्स पे नजर डालें तो फिर पॉइंट्स तेज गति के साथ आए, चाहे फिर हम TELANGANA की बात करें या Tamil Nadu की बात करें, तो क्या वापसी कर सकती है यहाँ से TELANGANA की टीम?
जी तकरीबन तकरीबन तो मुश्किल दिख रही है पर नामुमकिन नहीं है। अगर TELANGANA की टीम वापसी कर सकती है तो उन्हें गेम का पेस और बढ़ाना होगा। उन्हें दो तीन सुपर रेड और की ज़रूरत है यहाँ पे। अगर वो सुपर रेड लगाने में कामयाब रहती है, मल्टी पॉइंट्स रेड लेने में कामयाब रहती हैं, तो उन्हें स्कोर कम करने में मदद मिलेगी। लेकिन ऐसा Tamil Nadu के डिफेंस होने नहीं देंगे, क्योंकि Tamil Nadu की डिफेंस एकदम सजी हुई डिफेंस और उधर TELANGANA के कोच समझाते हुए ही जो आपको अगर मैच में बने रहना है तो बिल्कुल आपको बढ़िया से खेलना होगा और गेम के पेस को बढ़ाना होगा। और वही समझाते हुए त-, TELANGANA के कोच और इधर Tamil Nadu के कोच पूरा इंटरटेन करते हुए गेम को और समझाते हुए प्लेयर को, हम लोगों के पास अच्छी खासी लीड है, आप लोग महज टाइम किल करो और हम लोग तो मैच जीत ही गए हैं। और फिर से टाइम आउट के बाद गेम शुरू होता हुआ जर्सी नंबर तीन रेड करते हुए और इनके लिए बोनस ऑन रहेगा। देखना होगा क्या बोनस ले पाती है या नहीं। और जी नहीं, बोनस तो नहीं ली पर टच पॉइंट जरूर अपनी टीम के लिए महत्वपूर्ण टच पॉइंट हासिल किया है। और इसी बीच क्या कुछ घटा है इस रेड में, टच पॉइंट आया है या नहीं, देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। प्लेयर कॉन्फिडेंस होते हुए और जी बिल्कुल यही होता है स्पोर्ट्समैन ऑफ स्पिरिट। जी बिल्कुल टच खाई थी और खिलाड़ी ने माना है जो आप मुझे टच किए और आसानी से हाथ ऊपर किया। और यहाँ पे इसी बीच टो टच आता हुआ बिल्कुल एक पॉइंट इधर तो एक पॉइंट उधर। पिछले कुछ मिनटों में तो गेम का है पेस बढ़ा है पर कुछ बड़ा नहीं कर पाई है TELANGANA की टीम Tamil Nadu के सामने, क्योंकि Tamil Nadu की टीम बार-बार लगातार पॉइंट्स ले रही है। वहीं इकतालीस पॉइंट हासिल कर चुकी है और वहीं महज TELANGANA ग्यारह पॉइंट ही हासिल कर पाई है इस मुकाबले में अभी तक। और इनके लिए बोनस ऑन है, क्या देखना होगा बोनस ले पाती है या नहीं। बोनस तो नहीं मिलेगा पर जी हाँ बिल्कुल टच पॉइंट जरूर लेंगे। तो मोनू क्या लगता है ये काम जो TELANGANA के खिलाड़ी अब कर रहे हैं इन्हें पहले हाफ में करने की ज़रूरत थी या इससे पहले करते तो ये लीड कुछ और होती इसके जगह पे?
हाँ जी हाँ अगर पहले से बेहतर करते तो फिर शायद जो मार्जिन देख रहे हैं आप इस समय, जो लीड देख रहे हैं इस समय, वो थोड़ी सी कम ज़रूर होती। लेकिन तारीफ़ करनी होगी यहाँ पर Tamil Nadu की और Tamil Nadu के डिफेंडरों की, जिस प्रकार से उन्होंने इस मैच को चलाया है वो रेडर्स का बोलबाला बिल्कुल भी चलने नहीं दिया है। जैसे ही मौका मिलता है वो पॉइंट्स निकाल लेते हैं। और देखा हमने पिछली बार किस प्रकार से उन्होंने पॉइंट निकाला है। और देखिए सेकंड हाफ भी अब अंतिम चरण में प्रवेश कर चुका है। यहाँ से तकरीबन चार से पाँच मिनट का आना बाकी है। चार से पाँच मिनट में आप वो जो तीस पॉइंट के आसपास जो लीड है उसे कवर नहीं कर सकते। तीस पॉइंट की लीड को कवर करना मतलब कि चार से पाँच रेड में आपको चार से पाँच पॉइंट ले जाने की आवश्यकता है, तभी आप उस लीड को कवर कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर देखिए ये सुपर रेड, क्या ये सुपर रेड आने वाली है? काउंटिंग जा रही है, बोनस के साथ कितने टच पॉइंट हैं यहाँ पर ऑफिशियल्स इकट्ठा हुए हैं और काउंटिंग भी जा रही है। कितने प्लेयर्स को बाहर किया जाएगा? दो प्लेयर को बाहर कर दिया गया है। Jersey number seven, jersey number three को वापस, साथ में बोनस लीजिए, सुपर रेड आ गई। और जिस हम सुपर रेड की बात कर रहे थे, जैसे मोमेंटम की हम बात कर रहे थे, वैसा तो देखने को मिला है, लेकिन ये रवैया कितने मिनट तक चलेगा, कितनी रेड तक चलेगा, ये देखने वाली बात रहेगी। और यही सबसे बड़ा सवाल रहेगा इस वक्त TELANGANA के लिए। आपने सुपर रेड लगाई है, तीन पॉइंट अर्जित किए हैं, लेकिन एक सुपर रेड से बात बनने वाली है नहीं, आपको लगातार सुपर रेड लगानी पड़ेगी। लेकिन इसी बीच देखिए वहां पर बोनस पॉइंट निकाला है, एक पॉइंट और आता हुआ है। यहां पर देखिए लॉबी का इस्तेमाल किया, अच्छा किक का इस्तेमाल किया, टो टच साथ में किया है, अगर किया है तो फिर पॉइंट भी निकालेंगे। लेकिन Tamil Nadu यहाँ पर गेम को ज़रूर धीमा करने की तरफ देख रही होगी। पहले रेड को वैलिड करेंगे, उसके बाद थोड़ी सी चहलकदमी और तकरीबन 25 से 28 सेकंड ज़रूर बिताएंगे, उसके बाद ही वापस जाएंगे। उनकी भी मंशा साफ है यहाँ पर कि वो ज़्यादा कुछ अतिरिक्त करने का प्रयास नहीं करेंगे। बहुत ही शानदार तरीके से वहाँ पर बोनस लेने का प्रयास किया। अब देखना होगा क्या वहाँ पर वो बोनस ले पाए हैं। जी नहीं, जी नहीं, वहाँ बोनस नहीं ले पाए हैं। तो देखिए वहाँ पर थोड़ी सी मायूसी बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। बोनस ज़रूर नहीं आया है, लेकिन आपने पूरा समय व्यतीत किया है दूसरे के कोर्ट में, बोनस नहीं आया है, लेकिन यहाँ पर एक नंबर जर्सी के द्वारा एंकल होल्ड आया है, इससे रिवाइवल भी मिलेगा टीम को। बोनस लेकर आते तो सिर्फ पॉइंट मिलता, यहाँ पॉइंट प्लस रिवाइवल भी मिलेगा। यहाँ से Tamil Nadu की टीम बिल्कुल आगे जा चुकी है। मात्र औपचारिकता बाकी रह गई है इस मैच में, या उससे ज्यादा कुछ बाकी है?
महज कहा जा सकता है मनु, बस औपचारिकता बाकी है इस मुकाबले में। लगभग देखा जाए तो Tamil Nadu की टीम जीत हासिल कर चुकी है और इसी बीच शानदार थाई होल्ड देखने को मिला कवर के खिलाड़ी को। शायद ये इन्हें पहले करने की ज़रूरत थी, अगर पहले ये करते तो आज कुछ और रहता है स्कोर कार्ड पे।
और इसी बीच रिवाइव होकर के जो खिलाड़ी अंदर आई है, चेस्ट नंबर आठ रेड लगाते हुई और इनके लिए पाँच का डिफेंस ऑन है, जो कि बहुत मुश्किल होता है इस डिफेंस में पॉइंट निकाल पाना। कबड्डी के मैट पे जब जब पाँच खिलाड़ी रहे और उससे कम चार डिफेंस रहे तो पॉइंट लेना तकरीबन मुश्किल होता है और मुश्किल होता है, इसलिए उन्होंने सेफ़ रेड करना ही सोचा और अंतिम क्षणों का गेम चलता हुआ, अंतिम दो मिनटों का गेम बचा हुआ है। मैच अब इस मुकाबले में औपचारिकताएँ बाकी है और लगभग Tamil Nadu की टीम जीत हासिल कर चुकी है और उतना ही शानदार हैंड टच भी लगाया राइट कॉर्नर के खिलाड़ी देखती रह गई और आसानी के साथ एक अंक अर्जित किया है Tamil Nadu के रेडर। और रेडर के लिए बोनस ऑन है, देखना होगा रेडर बोनस ले पाती है या नहीं। नहीं ले पाएँगी, नहीं ले पाएँगे जब तक left corner jersey number one, chest number one पे नजरें निगाहें गड़ाए रखिएगा जब तक वो ग्राउंड में मौजूद हैं, आप वो ब्लैक लाइन के पार नहीं जा सकती हैं। महज पार करने जाएँगे वो आपको आसानी के साथ एंकल होल्ड करेंगे और बाहर का रास्ता दिखाएँगे और सामने से कवर आएँगे और आपको बाहर दिखाएँगे और आपको बाहर जाना पड़ेगा और आप बेंच पे बैठिए फ़िलहाल। तो मोनू जी क्या लगता है अंतिम क्षणों में गेम चल रहा है, अब महज इस मुकाबले में तो औपचारिकताएं बाकी है, बस रेफरी का फाइनल डिसीजन बन अब आना बाकी है।
हाँ, मैं तो चाहूँगा कि यहाँ पर TELANGANA की टीम कम से कम 20 पॉइंट तो ज़रूर क्रॉस करे। देखिए 17 पॉइंट पे नज़र आ रही थी, 18वां पॉइंट उन्होंने निकाल लिया है, तो कम से कम 20 पॉइंट तो अर्जित करे इस मैच में, तो कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा सेल्फ मोटिवेट हो सकते हैं कि मैच ज़रूर हारे, लेकिन उतना ज़्यादा नीचे नहीं गए कि जितना जाना चाहिए था, तो कहीं ना कहीं उसका एडवांटेज आपको अगले मैच में मिलेगा। ये देखिए अच्छा रनिंग हैंड बॉडी स्ट्रेच किया, उसके बाद लॉबी का इस्तेमाल भी किया है और देखिए एक नंबर जर्सी का शिकार बनाया है जर्सी नंबर सिक्स ने। एक और पॉइंट आता हुआ, लीजिए लीजिए फाइनल विसल बच चुकी है। वो 20 पॉइंट तो नहीं बना पाई है, लेकिन Tamil Nadu ने अपना अर्धशतक जरूर पूरा किया है। 18-50 बड़ा मार्जिन, बड़े मार्जिन के साथ इस मुकाबले को जीत लिया है Tamil Nadu ने। सिर्फ 18 पॉइंट गए हैं TELANGANA के पक्ष में, और वहीं बात करें हम Tamil Nadu की तो उन्होंने 50 पॉइंट अर्न किए हैं बड़े मार्जिन के साथ। बत्तीस पॉइंट से इस मुकाबले को जीत लिया है, बड़ी जीत हासिल की है Tamil Nadu ने विवेक। तो ये था मुकाबला TELANGANA वर्सेस Tamil Nadu के बीच, और आप देख रहे हैं इस समय बत्तीसवां SubJunior National Girl Kabaddi Championship 2024। इस।